तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर हम 20 लाख रुपए, 25 लाख रुपए और 30 लाख रुपए का home loan लेते हैं और लेते हैं हम 20 साल, 25 साल और 30 सालों के लिए, तो हमको महीने की ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा। इसके अलावा हम बात करेंगे, हम कुछ टॉप बैंक्स होंगे जिसमें आपको प्राइवेट सेक्टर बैंक में मिलेंगे, पब्लिक सेक्टर बैंक मिलेगी और कुछ हाउसिंग फाइनेंस कंपनी भी मिलेंगी, जिसमें आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan ऑफर किया जा रहा है। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेंगे। तो चलिए आज देखते हैं। इसके लिए हम आ गए अपने ईएमआई कैलकुलेटर पे। यहाँ पे हम आ गए हैं home loan के सेक्शन पे। यहाँ पे देखिए आप तीन चीजें डाल के अपना monthly EMI total interest calculate करके देख सकते हो। सबसे पहले तो आपको home loan का अमाउंट डालना है, कितना आपको लोन अमाउंट लेना है, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन मिल रहा है और कितने टेन्योर के लिए लोन लेना है। मैक्सिमम आप 30 सालों के लिए home loan ले सकते हो। तो हम यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं, अगर हम 20 लाख रुपए का home loan लेते हैं और अब रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात आती है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जैसे हमको लेना है मान लीजिए एसबीआई बैंक, तो एसबीआई बैंक में जो स्टार्टिंग हो रही है वो साढ़े आठ परसेंट से हो रही है और nine point eight five percent तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जा रहा है। अब यहाँ पे डिपेंड करेगा आप कौन सी स्कीम के थ्रू जो है home loan ले रहे हो। अब जैसे अगर कोई गवर्नमेंट इंप्लॉय है तो गवर्नमेंट इंप्लॉयज के लिए जो है मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यहाँ पे लोन मिलता है, उसके लिए अलग स्कीम चलती है। इसके अलावा अगर आप प्लॉट लोन ले रहे हो तो वो थोड़े से ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पर मिलेगा। तो different different rate of interest चलता है, जिसकी स्टार्टिंग जो है होती है साढ़े आठ परसेंट से एसबीआई बैंक में। तो हमने जो अगर मोटा मोटा रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लिया एसबीआई बैंक में कि हमको नौ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर अगर home loan ऑफर कर दिया जाता है और 20 सालों के लिए अगर हम home loan लेते हैं 20 लाख रुपए का, तो देखिए ईएमआई जो आपकी बनेगी सत्तर हजार नौ सौ पंचानवे की बनेगी। टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा तेईस लाख अठारह हजार छह सौ पिचासी रुपए का। टोटल पेमेंट जो हमको वापस करनी होगी वो करनी होगी तैंतालीस लाख अठारह हजार छह सौ पिचासी रुपए की। सेकंड वाले केस में हम देखते हैं, अगर हम 25 लाख रुपए का home loan लेते हैं और वो लेते हैं हम यहाँ पे 25 सालों के लिए, तो मेरी ईएमआई कितनी बनेगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने 9% ही रखा है, तो आपकी देखिए ईएमआई बन रही है बीस हजार नौ सौ अस्सी रुपए की। टोटल इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा सैंतीस लाख तिरानवे हजार नौ सौ तिहत्तर रुपए का। जैसे आप देख सकते हो, अगर आप यही 20 साल के लिए लेते हो 25 लाख के लोन को तो 28 लाख का इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा और 25 साल के लिए लेते हो तो इंटरेस्ट देखिए आपका बढ़ के लगभग सैंतीस लाख का हो जाएगा, मतलब 10 लाख रुपए आपके बढ़ जाएंगे 5 सालों में। अलावा हम तीसरे वाले केस में देते हैं, अगर हम यहाँ पे 30 लाख रुपए का home loan लेते हैं लेते हैं 30 सालों के लिए, जो कि मैक्सिमम home loan का टेन्योर होता है, तो देखिए आपकी चौबीस हजार एक सौ उनतालीस की ईएमआई बनी और टोटल इंटरेस्ट देखिए आपको पे करना पड़ रहा है छप्पन लाख का, जबकि आपने 30 लाख का home loan लिया हुआ है। इसमें आपको सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट जो है छप्पन लाख रुपए का पे करना पड़ रहा है और टोटल पेमेंट आपको करनी पड़ेगी वापस छियासी लाख नवासी हजार नौ सौ चौबीस रुपए। आपने लोन लिया था 30 लाख रुपए का और आप वापस कितना करना पड़ रहा है, छियासी लाख रुपए आपको वापस करना पड़ रहा है। अब ये जो टोटल इंटरेस्ट है ये इस वजह से ज्यादा बन रहा है क्योंकि आप मैक्सिमम टेन्योर के लिए home loan लेते हो। अब home loan में क्या होता है कि अगर आप मान लीजिए प्रीपेमेंट करते हो या टाइम से पहले अपने लोन अकाउंट को बंद कराते हो तो उस केस में आप अपने इंटरेस्ट को जो है सेव कर सकते हो। जैसे कि अगर हम 30 लाख का home loan लिया हमने 30 सालों के लिए, तो आप देख सकते हो इंटरेस्ट वगैरह कितना पे करना पड़ेगा, ईएमआई कितनी पे करनी पड़ेगी। अब अगर आप कोई कुछ अमाउंट जो है प्रीपेमेंट कर देते हो हर साल, या आप फॉरक्लोज कर देते हो अपने 30 साल के home loan को, मान लीजिए आपने फॉर क्लोज कर दिया, पंद्रह साल के अंदर ही चुका दिया, तो देखिए आपका जो टोटल इंटरेस्ट होगा, जो यहाँ पे देखिए तीस तीस साल के ले रहा था तो छप्पन लाख का टोटल इंटरेस्ट बन रहा था, अगर इसको आपने पंद्रह साल के अंदर ही चुका दिया तो चौबीस लाख का सिर्फ आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है। तो इस तरीके से आप जो है अपना ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके देख सकते हो इस ईएमआई कैलकुलेटर पे। इसके अलावा नीचे आएगा तो यहाँ पे देखिए अगर हम 30 लाख के Home loan को 30 साल के लिए देखते हैं, देखिए प्रिंसिपल लोन अमाउंट का परसेंटेज देख सकते हो, टोटल इंटरेस्ट का परसेंटेज देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जैसे मैंने 30 सालों के लिए Home loan लिया, उन तीसों साल का मुझे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट देखने को मिल जाएगा। जैसे जो ग्रीन वाला सेक्शन है ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट होता है। जैसे आपने यहाँ पे 30 साल के लोन लिया तो शुरुआत के जो 10-15 साल होंगे इसमें आपको देखिए इंटरेस्ट वगैरह जो है वो ज्यादा अमाउंट ले लिया जाएगा। जैसे ऑरेंज वाला आपका इंटरेस्ट देखिए ज्यादा अमाउंट ले लिया जा रहा है, वहीं जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट होगा वो देखिए कितना कम अमाउंट जो है जा रहा है हर साल में, वो आखिरी में आके देखिए प्रिंसिपल आप अमाउंट जो है आपको ज्यादा पड़ता है। इसके अलावा यहाँ पे जितना बैलेंस अमाउंट आपका बचा वो भी आप यहाँ से डिटेल से जो है चेकआउट कर सकते हो इस चार्ट में। इसके अलावा किसी भी ईयर के किसी भी मंथ का आप जो है यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट, टोटल इंटरेस्ट, कितनी आपको पेमेंट जो आपकी महीने की किस्त होती है, कितना आपका बैलेंस अमाउंट बचा हर महीने में और कितना लोन अमाउंट आपने अब तक पे कर दिया परसेंटेज में, वो हर मंथ का हर ईयर का जो है डिटेल से आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। तो इस ईएमआई कैलकुलेटर का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे आप Home loan के अलावा पर्सनल लोन और कार लोन इनका भी जो है मंथली ईएमआई डिटेल से कैलकुलेट करके देख सकते हो। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं Home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो सबसे पहले हम देखते हैं कुछ पब्लिक सेक्टर बैंक, जिसमें आती है बैंक ऑफ बड़ौदा, जिसमें 8.40 से स्टार्टिंग होती है, 10.65% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाएगा। पीएनबी बैंक में 8.45 से स्टार्टिंग होती है, पंजाब एंड सिंध बैंक में 8.5%, एसबीआई में भी 8.5%, यूनियन बैंक में 8.35, बैंक ऑफ इंडिया में 8.40, UCO bank 8.45, bank of Maharashtra 8.35, Canara bank 8.50, Indian overseas bank 8.40। अब यहाँ पे हम प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के देखें रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो एचडीएफसी बैंक में 8.70 से स्टार्टिंग है, कोटक महिंद्रा में 8.75, आईसीआईसीआई बैंक भी 8.75, एक्सिस बैंक भी 8.75, करूर वैश्य बैंक 9%, south Indian bank 8.70, Karnataka bank 8.5%, federal bank 8.80, Dhanlaxmi bank 9.35, Tamil Nadu mercantile bank 8.60, Bandhan bank 9.16, RBL bank 8.90। अब यहाँ पे कुछ हाउसिंग फाइनेंस कंपनी भी देख लेते हैं, उनके रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। तो एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस में साढ़े आठ परसेंट से स्टार्टिंग है, टाटा कैपिटल में eight point seven five, PNB housing finance साढ़े आठ परसेंट, रेपको होम फाइनेंस साढ़े नौ percent, GIC housing finance eight point eight zero. इसके अलावा यहाँ पे India bull housing finance eight point seven five, Aditya Birla capital eight point six zero, ICICI home finance nine point one zero, Godrej housing finance eight point five five, L and T finance eight point six five. तो ये कुछ देखिए टॉप बैंक्स है। इसके अलावा यहाँ पे आप फॉरेन बैंक्स देखते हैं, जिसमें एचएसबीसी बैंक आती है जिसमें साढ़े आठ परसेंट से स्टार्टिंग है, स्टैंडर्ड चार्टेड बैंक आती है एट पॉइंट नाइन फाइव से स्टार्टिंग है। तो ये कुछ टॉप बैंकों के लेटेस्ट के रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है क्या चल रहे हैं, ये स्टार्टिंग पॉइंट है। ये जरूरी नहीं आता है कि आप इसको इसी जो है स्टार्टिंग पॉइंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन मिले। मेनली जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं, जिनका सैलरी अकाउंट इस बैंक में होता है, जिस बैंक से आप Home loan ले जा रहे हो, तो उनको जो है मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर Home loan ऑफर किया जाता है। इसके अलावा क्रेडिट स्कोर भी आपका अच्छा होना चाहिए, साढ़े सात सौ ऊपर का अगर है तो आपको मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan मिल जाता है। तो ये देखिए कुछ टॉप बैंकों के home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अगर आप इन बैंकों के home loan के ऑफर्स वगैरह जानना चाहते हो तो आप इस वेबसाइट पर डिटेल में देख सकते हो। जैसे यहाँ पे SBI bank, Axis, HDFC, हर बैंक का आपको home loan के ऑफर वगैरह देखने को मिल जाएंगे। जैसे अगर हमको बजाज फाइनेंस से जो है home loan लेना है तो यहाँ पे आप इसके home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट चेकआउट कर सकते हो, कितना आपको लोन अमाउंट मिलता है, फीचर्स बेनिफिट चेकआउट कर सकते हो, एलिजिबिलिटी डॉक्यूमेंट देख सकते हो, कौन कौन सी स्कीमों के थ्रू यहाँ पे home loan प्रोवाइड किया जाता है। डायरेक्ट आपको यहीं से आप अपनी एलिजिबिलिटी भी जो है चेक कर सकते हो। इसके अलावा कोई ऑफर अगर बजाज हाउसिंग फाइनेंस जो है लॉन्च करता है उसका भी लिंक आप इस वेबसाइट पर डिटेल से चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिए। वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के home loan के बारे में हमसे डिटेल में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।